अतरप्रदेश के कांपूर में रेल हादसा हुआ है जहां साबरमत एक्स्प्रेस की बोगया डिरेल हो गई है कांपूर से भीमसेन सेशन के बीच ये हादसा हुआ है एक बड़े बुल्डर से इंजन की टक्कर हुई थी आद से में इंजन के टैमेज होने की खबर है सुबर ढाई से तीन बजे के बीच ये हादसा हुआ, किसी के हताहक होने की खबर नहीं है रेल्वे की तरब से हिल्पलाइन नमबर जारी किया गया है, वारण असी से एहमदाबाद ट्रेन जाती है बताने की पीस बोगियाओं के डिरेल होने की खबर सामने आ रही है, अलाकि अच्छी बात ये रही कि सभी लोग सुरक्ष्वी थे, तस्वीर भी अब सामने आ चुके है, तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, चाहां पर ये बोगिया डिरेल नजर आ रही है, इसके साथ साल्थ ह अलग अलग जगों के लिए अलग अलग जगों के लिए अलपलाइन नबर जारी किये गया है, जहां कॉल करके आप चानकारी ले सकते हैं, तूतर प्रदेश के कानपुर में ये बड़ा रिल हाथसा हुआ है, साबरमतिक्स्प्रेस की बोगिया डिरेल हो गई है, कानपुर स जा रहे ही साबरमतिक्स्प्रेस ट्रेंड पट्री से हट गई, उसके बास से अधिकारी युद्स दर पर जुटे हालांकि इसमें पूरी के कैजूल्टी नहीं हुई, रेल्वे के अधिकारी जहां एक और जाज कर रहे हैं, प्रशासने के अधिकारी का और इनके साथ प्रशासने के लोग, जिला प्रशासने के लोग, जिला दिगारी महज़ग खुद आये थे, इम्मुलेंस, मेडिकल टीम, आर्टियों के द्वारा बसो गरे का इंदजाम भी किया गया, आप देख रहे होंगे, विसे भी खड़ी हैं, लोग बसों से और रिल्वे द्वारा म欸मी ट्रेंट का भी किया गया है इंदजाम, जिसे लोगों को वापत शिश्यसण भेजा जा रहा है, और यहाँ पर लोगों को खाने, पीने सारी इंदजाम जों करा दिख रहा ता, कहीं कोई दिकर देख नहीं ia है सर कोई कैश्वल्टी तो नहीं हुई कोई कैश्वल्टी नहीं है कोई किसी कोई घाल भी नहीं हुआ सब सुरुचित तो देखे सबसे बड़ी बात कि इतना बड़ा हादसा हुआ है लेकिन इसके बावजूद सभी लोग सुरक्षित बताया जा रहे हैं कि इनचन खास करके शुतिगरस्त हुआ उसके बाद से 20 बोग्या जिरेल हो गई बताया जाता है कि एक बड़े बॉल्डर से इनचन की चकर हो गई और ऐसे में बोग्या जिरेल हुई है तस्वीरे अब आपको डिखा रहे हैं जहां ये बोग्या जिरेल नसर आरी है वह ये इ ये बड़ा हादसा हुआ है बड़े बुल्डर से एंचन की चक्कर हुई थी 20 बोगया तीरेल हुई अलग अलग चगों के लिए हेलप लाइन नंबर भी चारी किया गया है बताया चारा है कि इस ट्रैक पर रेलवे के परिशालत में थोड़ा और वक्त लग सकता है रेलवे के अधिकारी मौके पर मौझूद है